सौर कुकर अर्थात सोलर कुकर का नामांकित चित्र कैसे बनाएँ, स्टेप बाय स्टेप देखिए। सबसे पहले बाहर ये जो लकड़ी वाला हिस्सा इसका रहता है, इस वाले हिस्से का स्ट्रक्चर रेडी करना चाहिए। और ये आपकी जो कॉपी की लाइंस होती है, उन लाइन से ये बहुत अच्छे से बन जाता है। तो ये वाला स्ट्रक्चर आप एक फ्रेम का स्ट्रक्चर जो है आप पहले बना लीजिएगा। देखिए फिर उसके बाद में क्या करना है, ये यहाँ आप क्या कर रहे हैं, ये वो वाला हिस्सा है जहाँ पर आपका समतल दर्पण लगेगा और ये समतल दर्पण का आपका स्ट्रक्चर इसमें रेडी हो गया। अब इसके बाद में ये वाले हिस्से को पूरा कर दीजिएगा और इसके अंदर ये आप एक कांच की प्लेट और अंदर का हिस्सा काला, मतलब ये क्या है कि ये जो इसका जो आंतरिक भाग है, ये बाहर तो लकड़ी का है और इसका आंतरिक भाग काला पुता हुआ है, तो ये काला पुता हुआ हिस्सा आप यहाँ से इसको दिखा दीजिएगा। पूरा काला ना कर पाए तो कुछ किनारों किनारों से आप इसको काला कर दीजिएगा, तब भी काम चल जाएगा। फिर उसके बाद में इसके ऊपर चूंकि एक और कांच की प्लेट रहती है, तो उस कांच की प्लेट को आप अलग से बताएंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। तो ऐसी दो फ्रेम बना दीजिएगा, एक एक के ऊपर एक, तो ये आपकी ये कांच की प्लेट का काम भी हो जाएगा। और चूंकि सूर्य के प्रकाश से हमें पता है कि ये ऊर्जा का नवीकरणीय स्रोत है और सौर ऊर्जा के उपयोग से इसमें खाना पकता है, तो हमें सूर्य से आने वाली जो प्रकाश की किरणें हैं उनको इस समतल दर्पण पर आपतित करने के बाद उनका क्या करना है, परावर्तन करना है। तो ये आप आपतित करके परावर्तित कर दीजिएगा और थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि ये तिरछा इस तरीके से बनकर आए ताकि वो जो एंगल है, आपतन कोण और परावर्तन कोण, वो बराबर बराबर भी कुछ हद तक दिखाई दे जाएं चित्र में। और ये आपके जो बॉक्सेस हैं जिसके अंदर आप खाना रखेंगे वो आप काले कलर से पुते हुए बॉक्सेस रहेंगे। तो इस तरीके से आप दो तीन चार बॉक्स जितने आप यहाँ रखना चाहें आप रख दीजिएगा। सूर्य से आने वाली प्रकाश की किरणें हैं, अगर आप दूर में कहीं सूर्य बना दें तो और अच्छा रहेगा। और चूँकि ये बंद होने वाला बॉक्स है इसलिए यहाँ पर आपने इसमें ये वाला स्ट्रक्चर भी बना दिया है। तो इस तरीके से ये फिर आप इसका नामांकन कर लेंगे। प्रकाश की किरणें, समतल दर्पण, जैसा कि ये यहाँ आपका समतल दर्पण हो जाएगा, ये कांच की प्लेट हो जाएगी, ये प्रकाश किरणें आ रही हैं। और ये आपका खाद्य सामग्री काले डिब्बों के अंदर, और उसके बाद में ये जो आंतरिक जो मेटलिक बॉक्स है वो काला पेंट किया हुआ है अंदर की तरफ से, और बाहर वाला जो हिस्सा है ये आपका बाहरी भाग जो है वो लकड़ी का बॉक्स है, ये आप बता दीजिएगा। तो इस तरीके से आप इसका नामांकन भी कर सकते हैं। चलिए मैं इसको फिर से एक बार स्टेप बाय स्टेप आपके साथ बात कर लेता हूँ। देखिएगा आप ये स्ट्रक्चर को बनाते चलेंगे या देखते चलेंगे कि किस ढंग से ये स्ट्रक्चर तैयार करना है। ये आपका जो लकड़ी के बॉक्स वाला हिस्सा है वो वाला आपने सबसे पहले प्लान किया है, और उसके बाद में ये जो समतल दर्पण का जो फ्रेम है इसको आपने करके बीच में समतल दर्पण लगा दिया है। फिर ये आपने ये बीच वाले हिस्से को इस तरीके से तैयार किया है। तो ये आपका लकड़ी का बॉक्स पूरा बाहर बाहर से तैयार हो गया, और अंदर की तरफ जो है इसमें आपको पता है कि ये आपकी जो धात्विक हिस्सा है वो काला पुता हुआ है, और इस तरीके से उस पर कांच की प्लेट्स आती हैं, तो वो कांच की प्लेट भी आप इसके ऊपर बना दीजिएगा। फ्रेम भी इसकी बना दीजिएगा कांच की प्लेट की। तो ये फ्रेम सहित आपकी कांच की प्लेट जो इसमें ऊपर नीचे आप इसको कर सकते हैं, मतलब इसको ऐसे नीचे भी चली जाएगी और आवश्यकता पड़ने पर ये ऊपर भी इस, इस ऊपर भी इसको किया जा सकता है। और ये आपकी जो सूर्य का प्रकाश है उससे आने वाली प्रकाश किरणें हैं जिनका परावर्तन होता है, और परावर्तन के बाद में ये अंदर काले पुते हुए डिब्बे हैं। तो ये चूँकि काला रंग उष्मा का अच्छा अवशोषक होता है तो ये इसलिए काले रंग से इन डिब्बों को पोत कर इसके अंदर रखते हैं। और ये आपका यहाँ आप सूर्य बना दीजिएगा एक उसको, ताकि वो प्रकाश की किरणें वहाँ से आ रही है हम ये बता पाएंगे, क्यों ताकि वो सोलर कुकर किस दिशा में रखना है ये भी उससे डिसाइड हो जाएगा। तो ये प्रकाश की किरणें हुई, ये समतल दर्पण है, ये कांच की प्लेट है, और ये आपका खाद्य सामग्री काले डिब्बों में, ये आंतरिक भाग काला पेंट किया हुआ, और ये आपका जो बाहरी लकड़ी के बॉक्स वाला हिस्सा है ये वाला हिस्सा आपका तैयार हो जाएगा। तो इस तरीके से आप सोलर कुकर का नामांकित चित्र तैयार कर सकते हैं। धन्यवाद।